जै श्री कृष्णा सभी को आप सबका फिर से सागत है मेरी व्लॉग श्रीविजिया व्लॉग्स में आज का जो पूरा दिन था मेरा वो पूरा दिन एक्चली पूजा पार्ट में गया तो मैं व्लॉग की सूटिंग बहुत कम कर पाई क्योंकि जहां पर हम मेडिटेशन कर रहे हैं जहां हम भगवान को ध्यान कर रहे हैं वहां पर फोन कैमरा ओन करने का या वीडियो बनाने का मन ही नहीं करता लेकिन एक आज की अच्छी इविंट थी जो मैं शेयर करना चाहूँगी आज हमने बनाया कृष्णा कॉंशिस करती हूँ और कीरतन अटन करती हूँ और यह करके मुझे बेहत सुकून मिलता है क्योंकि श्रीचरणों में जब आप कुछ भी करते हो सेवा भाव से श्रदा भाव से तो आपको जो त्रिपती मिलती है ना वो शब्दों में बयां की ही नहीं जा सकती और आज तो आज जान सबसे पहले मेरे साथ स्रिक्रिष्ण के दर्शिन करें. तो बोदे सेलिबरेट करने के लिए मैंने एक उमदा सी केक को हैपी क्रिष्णा कॉंशिस लिखके क्रिष्ण भक्ति के रंग में रंग दिया उसकी बाद मैं उसे लेके पहची सीधा स्कॉन जिसे हैपी दिवाली जैसे सजाये गया था जहां पे रगवीर प्रभुजी ने के कटिंग की और उनका पॉदे सेलिबरेट किया गया और मैंने केक पे हैपी क्रिष्णा कॉंशिस ही क्यों लिखा है यह आपको आगे की वीडियो में पता चलेगा तो चलिए देख पे चले मेरे साथ आप भी अटेंड करें क्रिष्णा कॉंशिस पॉदे सेलिबरेशन क्में घे जिंखो का उत्यारuto उत्सा प्योंशिस सेलिबरेशन कि जिद आप इंशिस प्राव् क evaluating पाम रेकल कि यृट्प में आपको आपकोлично कि आपको क्थे बुष्ग की अउन पिरूश् पॉस्ड़ीं प्रभुजी का बहुत देया बाब को मिला आपको अप्राइब कुछ बताएं कुछ इसे प्रिश्न बगवन की ऐसी कोई श्लोग जो जैनम से रिलेटिड हो और जो या शश्वी होने के ऊपर या हमारे कर्भू के ऊपर रिलेटिड हो तो बहुत सारे स्लोग हैं जो करम अधर मतब सबी धर्मों को त्याक कर बहुत सारे देवी देवता हैं तो क्या है एक पेड के जड़ है पत्ते हैं टैनिया है अलग शाखाय है तो हमें जड़ की पुझा अब किसी को पानी डालना पोधे को सीचना है तो टैनी और पत्ते को पानी नहीं डालेगा ना बिल्कु जड को पानी देगा तो पोशन अपने आप पहुंच जागे जैसे हम लोग भोजन पेड में डालते हैं तो हर अंग को पोशन मिल जाते हैं तो उसी परकार जब हम कृष्ण की शरण में जाएंगे तो हमारे हर एक देवी देवता जीतने में सब पसंद हो बताई कि हम लोग क्रि कुछ भी होता है बहुत तो प् vedotee को से दिखेंटे करते हैं तो इस इर्रिकृlor नहीं हो सकता तो मिलें श्रीलत रभूपाद से जिन्होंने इस कौन की संस्थापना गी थि इन्होंने С्रेमत भगवत की ऑद चा की भी संच्रहण लिख Republic प्रभुपात का ये मानना है कि अगर हम समुंद्र की एक पून्ध है ना तो कृष्णा वो पूरे समुंद्र है हम एक लिमिटिट कॉन्शिस्लि से बघृश्णा चिनकी हम पूजा करते हैं अच्छना करते हैं वो है 550 कॉंसिलिस्ट है आपको मेरी बात अपि समझ में नहीं आ रही होगी इसलिए मैं इस बारे में अभी कुछ ज्यारा बातें नहीं करूंगी हल हल आपको मैं ये रेकमेंड करूँगी श्रिमत भगवत कीता ये प्रभुपात की संशकरन वाला भगवत कीता आप एक बार पढ़ें फिर आपको मेरी बाते शायद अच्छी से समझ में आएगी और फिर आपको कृष्णा कॉंशिसनेस से समझ में आएगा तो आज के लिए इतना ही मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी और हाँ ये जो एक किताब थी जिसकी रेव्यू मुझे अभी करनी बागी है ये रेव्यू मैं करूँगी क्योंकि ये बुक अभी मैंने पूरी पढ़ी नहीं है तो पहले इस बुक को कुश चैप्ट इस पचेवें उसको मैं अच्छे से पढ़ लू तर इसकी अंदर जो ख़जाना है उसे में आप तक स्यादा अच्छे से पहुचा पहूंगी तो इसी थौट के साथ जैश्रीकृष्ण, हापी लाइफ, हापी लीविंग, खुश्रयान, पुश्रयान, पुश्रयान,